नमस्कार दोस्तों, उत्कर्ष ऐप में आपका हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। दोस्तों, हम राजस्थान का इतिहास पढ़ रहे हैं और राजस्थान के इतिहास में हम पढ़ रहे हैं, आज आरंभ करेंगे मेवाड राज्य का इतिहास। दोस्तों, जिस राज्य का हम इतिहास पढ़ेंगे उस राज्य का जो नाम है वो नाम क्या है? मेवाड राज्य। इस मेवाड राज्य का हम इतिहास पढ़ेंगे। दोस्तों, इस मेवाड राज्य पर जिस वंश ने शासन किया उस वंश का नाम क्या है? गुहिल वंश, या इसे कहा जाता है गुहिलोत वंश, या इसे कहा जाता है, याद रखिएगा, सिसोदिया राजवंश। <coughs> तो याद रखिएगा, यहाँ पर जिस राजवंश ने शासन किया उस राजवंश का जो नाम है वो नाम क्या है? गुहिल वंश। कौन सा वंश? याद रखिएगा, गुहिल वंश। गुहिल वंश, या इसी का जो बाद में नाम पड़ा था वो बाद में नाम क्या पड़ा था? सिसोदिया वंश। हम इस वंश का इतिहास पढ़ेंगे, गुहिल वंश या हम यूं कह सकते हैं सिसोदिया वंश का इतिहास पढ़ेंगे। दोस्तों, गुहिल वंश जो है ये संसार का सबसे प्राचीन राजवंश माना जाता है। याद रखिएगा, संसार का सबसे प्राचीन राजवंश। इनके बारे में सामान्य जानकारी पढ़े तो इस वंश के बारे में यह कहा जाता है संसार का सबसे प्राचीन राजवंश, संसार का सबसे प्राचीन राजवंश। संसार का जो सबसे प्राचीन राजवंश है वो गुहिल वंश, या इसे हम कहते हैं सिसोदिया वंश। इस वंश का हम सामान्य परिचय पढ़ते हैं सबसे पहले। दोस्तों, इस वंश की यदि आपसे पूछे कुल देवी कौन है, है ना, सिसोदिया वंश या गुहिल वंश की जो कुल देवी है वो कुल देवी है, याद रखिएगा, बाण माता। माता का नाम क्या है? याद रखिएगा, बाण माता। और बाण माता के राजस्थान में जो मंदिर बने हुए हैं वो दो जगह बने हुए, एक तो केलवाड़ा गांव में बना हुआ है, एक चित्तौड़गढ़ दुर्ग में है। एक तो बाण माता का मंदिर बना हुआ केलवाड़ा गांव में, और एक जो मंदिर बना हुआ है वो मंदिर बना हुआ चित्तौड़गढ़ दुर्ग में, चित्तौड़गढ़ दुर्ग में। ये याद रखिएगा, दो मंदिर बने हुए हैं। कुलदेवी है, याद रखिएगा, इस वंश की। यदि हम बात करें इस वंश के कुल देवता कौन है, इस वंश के जो कुल देवता है उनका नाम है एकलिंगनाथ जी। क्या नाम है? एकलिंगनाथ जी। एकलिंगनाथ जी याद रखिएगा, इस वंश के कौन है? कुल देवता है। एकलिंगनाथ जी का जो मंदिर बना हुआ है वो मंदिर बना हुआ कैलाशपुरी गांव में। कौन से गांव में? कैलाशपुरी गांव में। और कैलाशपुरी जो गांव है वो कैलाशपुरी गांव कहां पर है? याद रखिएगा, उदयपुर में स्थित कैलाशपुरी गांव है। बात करें दोस्तों हम इस मेवाड राज्य के बारे में, तो राजस्थान देखिएगा, जब भारत स्वतंत्र हुआ था तब राजस्थान में कुल रियासतें कितनी थी, है ना, 19 रियासतें, 3 ठिकाने और एक केंद्र शासित प्रदेश था। यदि हम बात करें इनमें से जो राजस्थान की जो सबसे प्राचीन रियासत है उस सबसे प्राचीन रियासत का नाम है मेवाड़ रियासत, है ना। इस मेवाड राज्य के बारे में हम ये लिख सकते हैं, राजस्थान की सबसे प्राचीन रियासत, राजस्थान की सबसे प्राचीन रियासत, राजस्थान की याद रखिएगा जो सबसे प्राचीन रियासत है उस सबसे प्राचीन रियासत का नाम क्या है? मेवाड़। राजस्थान की सबसे प्राचीन रियासत जिसका नाम क्या है याद रखिएगा मेवाड़ रियासत। इंपॉर्टेंट है याद रखिएगा मेवाड राज्य का इतिहास, राजस्थान की सबसे प्राचीन रियासत जिसका नाम क्या है याद रखिएगा मेवाड़। और विश्व का जो सबसे प्राचीन राजवंश है उसका नाम क्या है याद रखिएगा गुहिल वंश या सिसोदिया राजवंश। इस वंश की जो कुलदेवी है उस कुलदेवी का नाम क्या है याद रखिएगा बाण माता। और जो कुल देवता है वो कुल देवता कौन है याद रखिएगा एकलिंगनाथ जी। और एकलिंगनाथ जी का जो मंदिर बना हुआ वो कौन से गांव में? कैलाशपुरी गांव में। और कैलाशपुरी गांव जो है वो कहां पर है याद रखिएगा उदयपुर में। अब देखिएगा मेवाड राज्य, इस राज्य का यदि हम सामान्य परिचय पढ़े, इस राज्य के बारे में हम पढ़े, इस राज्य की कुल राजधानियां कितनी रही दोस्तों, हम पढ़े इस राज्य की, इस वंश की कुल राजधानियां कितनी रही। तो राजधानियों के बारे में पढ़े तो इस वंश की जो पहली राजधानी थी उसका नाम था नागदा, याद रखिएगा नागदा, पहली राजधानी नागदा। दूसरी राजधानी बनी थी आहाड़। तीसरी राजधानी बना याद रखिएगा चित्तौड़गढ़ दुर्ग। कौन सा दुर्ग? चित्तौड़गढ़ दुर्ग। चौथी राजधानी बनी थी याद रखिएगा उदयपुर। पांचवी राजधानी बनी थी याद रखिएगा कुंभलगढ़, कुंभलगढ़ और उसके कुंभलगढ़ दुर्ग। उसके बाद में राजधानी बनी थी याद रखिएगा चावंड, चावंड। उसके बाद में राजधानी पुणे बना था चित्तौड़गढ़ दुर्ग। कौन सा दुर्ग? चित्तौड़गढ़ दुर्ग। और उसके बाद में राजधानी बना याद रखिएगा उदयपुर। तो राजधानी है याद रखिएगा नंबर एक नागदा, नंबर दो आहाड़, नंबर तीन चित्तौड़गढ़, नंबर चार उदयपुर, नंबर पांच कुंभलगढ़, नंबर छह चावंड, नंबर सात जो है वो याद रखिएगा चित्तौड़गढ़, और नंबर जो आठ है वो राजधानी बनी थी याद रखिएगा उदयपुर। तो इस वंश की कुल जो राजधानियां रही है याद रखिएगा मेवाड़ क्षेत्र में कुल याद रखिएगा आठ राजधानियां रही है। ये इस वंश का याद रखिएगा, इस राज्य का और इस वंश का ये सामान्य परिचय है। अब यदि हम पढ़ें सबसे पहले इस मेवाड़ क्षेत्र का इतिहास, कौन से क्षेत्र का इतिहास याद रखिएगा मेवाड़ क्षेत्र का इतिहास। कौन से क्षेत्र का इतिहास? मेवाड़ क्षेत्र का इतिहास। दोस्तों मेवाड़ क्षेत्र का इतिहास यदि पढ़े कि इस प्रकार का याद रखिएगा ये एक मेवाड़ राज्य था, ये इस प्रकार का एक राज्य जिसका नाम क्या है याद रखिएगा, इसे क्या कहा गया? मेवाड़ कहा गया, मेवाड राज्य कहा गया। इस मेवाड राज्य में वर्तमान में जो जिले आते हैं वो जिले कितने आते हैं याद रखिएगा, चार जिलों का जो क्षेत्र है वो पहले मेवाड़ कहलाता था। ये चार जिले हैं कौन कौन से यदि हम बात करें तो नंबर एक याद रखिएगा चित्तौड़गढ़, नंबर दो याद रखिएगा भीलवाड़ा, नंबर तीन याद रखिएगा उदयपुर और नंबर चार याद रखिएगा राजसमंद। याद रखिएगा इस मेवाड़, याद रखिएगा इस मेवाड़ राज्य में वर्तमान में जो कुल जिले आते हैं वो कुल कितने जिले आते हैं? चार जिलों का क्षेत्रफल याद रखिएगा मेवाड़ कहलाता है। इसका यदि हम बात करें महाभारत काल में, यदि हम बात करें कौन से काल में, याद रखिएगा महाभारत काल में, तो महाभारत काल में यह क्षेत्र, यह क्षेत्र शिवी जनपद का अंग था, शिवी जनपद का अंग था। कौन से जनपद का अंग था? याद रखिएगा शिवी जनपद का अंग था। महाभारत काल में याद रखिएगा ये जो क्षेत्र था, ये क्षेत्र याद रखिएगा कौन से जनपद का अंग था, तो याद रखिएगा शिवी जनपद का याद रखिएगा अंग था, जिसकी राजधानी मध्यमिका थी, जिसकी राजधानी मध्यमिका। और मध्यमिका का वर्तमान में जो नाम है वो नाम है नगरी, वर्तमान में नाम है नगरी। और नगरी जो है वो नगरी कहाँ पर है? चित्तौड़गढ़। जिसकी राजधानी कहाँ पर थी? याद रखिएगा मध्यमिका थी। तो महाभारत काल में यह शिवी जनपद का अंग था, जिसकी राजधानी क्या थी? याद रखिएगा मध्यमिका थी। और कहते हैं कि कालांतर में इस क्षेत्र का जो नाम पड़ा था वो याद रखिएगा मेर जाति की अधिकता, मेर या मेव जाति की अधिकता के कारण, अधिकता के कारण, मेर या मेव जाति की अधिकता के कारण यह क्षेत्र कालांतर में मेदपाट, मेदपाट, मेदपाट जो शब्द है वो शब्द कौन सी भाषा का है? संस्कृत भाषा का। मेदपाट कालांतर में याद रखिएगा मेदपाट कहलाया, जिसे हिंदी में प्रागवाट कहा गया, जिसे हिंदी में क्या कहा गया? याद रखिएगा प्रागवाट कहा गया। में क्या कहा गया? प्रागवाट कहा गया। कहते हैं कि कालांतर में इसी का जो नाम पड़ा वो याद रखिएगा, इसी का नाम क्या पड़ा था? याद रखिएगा मेवाड़ पड़ा।
और मेवाड़ नाम पड़ा, याद रखिएगा। इसी का अपभ्रंश होकर कालांतर में नाम क्या पड़ा? मे, मेवाड़। मेवाड़ शब्द दो शब्दों से मिलकर बना, एक मेर, मे का अर्थ होता है मेर या मेर, मेर या मेव, है ना। और दूसरा शब्द है वाड़, तो वाड़ का अर्थ जो होता है वो वाड़ का अर्थ होता है रक्षित प्रदेश। कौन सा प्रदेश याद रखिएगा? रक्षित प्रदेश। तो मेवाड़ का यदि आपसे शाब्दिक अर्थ पूछे तो मेवाड़ का जो शाब्दिक अर्थ होता है वो अर्थ होता है मेव, मेवों या मेरों से रक्षित प्रदेश, मेरों या मेवों से रक्षित प्रदेश क्या कहलाया? याद रखिएगा, मेवाड़ कहलाया। मेर या मेवों से जो रक्षित प्रदेश है वो रक्षित प्रदेश क्या कहलाया? मेवाड़ कहलाया। ये याद रखिएगा, मेर, मेवाड़ जो क्षेत्र का है, मेवाड़ जो क्षेत्र है, इस मेवाड़ क्षेत्र का इतिहास है। इस क्षेत्र पर दोस्तों जिस राजवंश ने शासन किया उस राजवंश का नाम है गुहिल वंश, या इसे कहा जाता है, हम कहते हैं इसे सिसोदिया वंश। इस मेवाड़ क्षेत्र में वर्तमान में राजस्थान के जो जिले आते हैं वो चार जिले आते हैं। चार जिले हैं, कौन कौन से? चित्तौड़गढ़ हो गया, भीलवाड़ा है, उदयपुर है और याद रखिएगा राजसमंद है। इन चार जिलों का क्षेत्र याद रखिएगा मेवाड़ कहलाया। महाभारत काल में यह जो क्षेत्र था वो शिवी जनपद का अंग था। महाभारत काल में जो ये आपको पता हो तो जो क्षेत्र था वो जनपदों में विभाजित था और ये शिवी जनपद का अंग था। इसकी राजधानी क्या थी? मध्यमिका। मध्यमिका का वर्तमान में नाम है नगरी। नगरी में खुदाई के दौरान चांदी के सिक्के मिले हैं, उनके ऊपर मध्यमिका शब्द लिखा हुआ और दूसरी तरफ शिवी जनपद से शब्द लिखा हुआ है। इसका मतलब यह क्षेत्र महाभारत काल में शिवी जनपद का अंग था और इसकी राजधानी मध्यमिका थी। जिस स्थान पर ये सिक्के मिले उसी स्थान को मध्यमिका माना गया है और ये सिक्के मिले नगरी से, इसलिए अनुमान लगाया जाता है कि शायद नगरी का जो प्राचीन नाम था वो मध्यमिका था। मेर जाति या मेव जाति की अधिकता के कारण, है ना, मेर या मेव जाति की अधिकता के कारण इस क्षेत्र का जो नाम पड़ा था वो कालांतर में संस्कृत भाषा में नाम क्या पड़ा? मेदपाट, और हिंदी में इसे क्या कहा गया? प्रागवाट कहा गया। बाद में इसका नाम पड़ा मेवाड़, है ना। मेदपाट का अर्थ पूछे तो मेदपाट का अर्थ होता है मेरों का देश, मेरों का देश या मेवों का देश, मेदपाट का अर्थ। और यदि मेवाड़ का अर्थ पूछे तो मेवाड़ का जो अर्थ होता है वो मेवाड़ का अर्थ होता है मेवों या मेरों से जो रक्षित प्रदेश है उसे क्या कहा जाता है? याद रखिएगा, मेवाड़ कहा जाता है। तो ये बातें आप याद रखिएगा, नोट कीजिएगा। तो उसके बाद में हम देखें तो हेडिंग डालिएगा, मेवाड़ राज्य का झंडा। कौन से राज्य का झंडा? मेवाड राज्य का झंडा। दोस्तों मेवाड राज्य का जो झंडा था वो झंडा किस प्रकार का था? कौन से राज्य का झंडा? याद रखिएगा, मेवाड राज्य का झंडा। आपको मेवाड राज्य का जो झंडा देखने को मिलेगा वो इस प्रकार से मिलेगा, ये याद रखिएगा।
मेवाड राज्य का जो झंडा मिलेगा, कौन से राज्य का झंडा? मेवाड राज्य का झंडा। ये इस प्रकार के नीचे पट्टी मिलेगी और ये यहाँ पर याद रखिएगा आकृति मिलेगी भगवान सूर्य की। इसका मतलब मेवाड़ का जो ये गुहिल वंश है, ये याद रखिएगा सूर्यवंशी है। क्या मिलेगा? याद रखिएगा सूर्यवंशी। और बीच में आपको नाम मिलेगा चित्तौड़गढ़, दुर्ग का दृश्य मिलेगा इस प्रकार का चित्तौड़गढ़, या कहीं पर उदयपुर भी लिखा हुआ मिलेगा आपको। एक तरफ जो इसमें योद्धा खड़ा है वो याद रखिएगा क्षत्रिय योद्धा खड़ा है, है ना। एक तरफ तो इसमें जो खड़ा है वो क्षत्रिय योद्धा, क्षत्रिय योद्धा, और दूसरी तरफ आपको जो खड़ा मिलेगा इसमें वो मिलेगा याद रखिएगा भील सेनापति पूंजा जी, भील सेनापति पूंजा जी। कौन मिलेंगे? याद रखिएगा भील सेनापति पूंजा जी। और यहां इसका जो आदर्श वाक्य है याद रखिएगा, जो दृढ़ राखे धर्म को, जो दृढ़ राखे धर्म को, तिही राखे करतार, तिही राखे करतार। ये याद रखिएगा, तिही राखे करतार। ये इस वंश का याद रखेगा आपको क्या मिलेगा? आदर्श वाक्य। जो दृढ़ राखे धर्म को तिही राखे करतार। इसका अर्थ होता है संसार का कर्ता अर्थात परमात्मा उसी की रक्षा करता है जो अपने धर्म, अपने धर्म पर, अपने कर्तव्य पर याद रखेगा अडिग रहता है। जो भील सेनापति याद रखिएगा पूंजा जी मिलेंगे, इनके हाथ में आपको क्या मिलेंगे याद रखिएगा, तो इनके पीछे क्या मिलेगा? तरकस, तरकस याद रखिएगा, भाला है ना, तीर कमान, तीर कमान ये मिलेगा। और जो क्षत्रिय योद्धा है इनके हाथ में आपको क्या मिलेगी? तलवार। ये इस प्रकार का याद रखिएगा मेवाड राज्य का झंडा है। तो एक तो एक तो यहाँ पर इस वंश से है ना बहुत सारे ऐसे प्रमाण मिलते हैं, जैसे मेवाड़ में जो सबसे पहले सोने के सिक्के चलाए थे वो काल भोज या बप्पा रावल के द्वारा चलाए गए। हम आगे पढ़ेंगे तो काल भोज या बप्पा रावल ने जो सोने के सिक्के चलाए उन पर दोस्तों है ना सूर्य की आकृति चित्रित मिलती है, नंबर एक। नंबर दो, मेवाड़ के एक शासक हुए जिनका नाम था महाराणा रायमल। महाराणा रायमल ने बहुत सारे लेख लिखवाए, उन लेखों पर याद रखिएगा सूर्य की आकृति चित्रित करवाई। और तीसरा ये झंडा जिसके ऊपर सूर्य की आकृति मिलती है। ये तीन ऐसे प्रमाण मिलते हैं जिनसे ये साबित होता है कि मेवाड़ का जो गुहिल वंश है, मेवाड़ का जो सिसोदिया वंश है, वो याद रखिएगा कैसा है, सूर्य वंशी है। तो एक बार ये आप झंडा नोट कीजिएगा, फिर आगे पढ़ते हैं। तो अब देखिएगा इसके बाद में हम हेडिंग डालें है ना, गुहिल वंश की उत्पत्ति, गुहिल वंश की उत्पत्ति। कौन से वंश की उत्पत्ति याद रखिएगा? गुहिल वंश की उत्पत्ति। जो वंश है उस वंश का नाम क्या है? गुहिल वंश। गुहिल वंश की उत्पत्ति के बारे में एक तो कथन है अबुल फजल का। किसका कथन है याद रखिएगा? अबुल फजल के अनुसार। किसके अनुसार याद रखिएगा? अबुल फजल के अनुसार। अबुल फजल जो कहता है वो कहता है कि मेवाड़ के जो गुहिल राजा हुए हैं वो ईरान के शासक नौशका आदिल की याद रखिएगा संतान है, ये कहता है अबुल फजल, है ना। मेवाड़, मेवाड़ का गुहिल वंश ईरान के शासक, ईरान के शासक नौशका आदिल की संतान है, संतान है। ये जो कहता है वो कौन कहता है? अबुल फजल कहता है। दूसरा जो है वो दूसरा है किसके अनुसार? कर्नल जेम्स टोड के अनुसार। कर्नल जेम्स टोड के अनुसार। किसके अनुसार? कर्नल जेम्स टोड के अनुसार। कर्नल जेम्स टोड जो है वो कर्नल जेम्स टोड क्या कहता है? कर्नल जेम्स टोड कहता है कि मेवाड़ का जो गुहिल वंश है वो गुजरात के वल्लभी नगर राज्य के शासक याद रखेगा शिलादित्य के याद रखेगा वंशज है। मेवाड़ का गुहिल वंश, गुहिल वंश गुजरात के वल्लभी नगर साम्राज्य के शासक, साम्राज्य के शासक शिलादित्य के वंशज है, शिलादित्य के वंशज है। तो मेवाड़ के गुहिल वंश की उत्पत्ति के बारे में याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट जो कथन है वो दो कथन है, एक तो अबुल फजल के अनुसार और दूसरा है याद रखिएगा कर्नल जेम्स टोड के अनुसार। दोनों को आप नोट कीजिए।
देखिएगा तो ये समझ में आ गया आपके मेवाड़ में गुहिल वंश की उत्पत्ति के बारे में जो कथन है वो दो कथन है, याद रखिएगा। अब देखिएगा, मेवाड़ का पहला राजा जो बनता है उसका नाम क्या है? राजा गुहिल। मेवाड़ का पहला राजा जिनका नाम क्या है, याद रखिएगा, राजा गुहिल। अब दोस्तों जो राजा गुहिल है, इस राजा गुहिल के बहुत सारे नाम मिलते हैं। राजा गुहिल जो है, राजा गुहिल को राजा गुहादित्य भी कहा जाता है, गुहिलोत भी कहा जाता है, और इनका जो प्रसिद्ध नाम है वो प्रसिद्ध नाम क्या है? राजा गुहिल। दोस्तों जो व्यक्ति जिस वंश की स्थापना करता है उसको कहा जाता है संस्थापक, उसी को कहा जाता आदि पुरुष, उसी को कहा जाता मूल पुरुष। तो मेवाड़ के गुहिल वंश के याद रखिएगा जो संस्थापक आदि पुरुष जो मूल पुरुष है वो कौन है, याद रखिएगा राजा गुहिल ही है। तो हम इनके बारे में ये लिख सकते हैं, मेवाड़ के, मेवाड़ के गुहिल वंश के संस्थापक, गुहिल वंश के संस्थापक आदि पुरुष, संस्थापक इन्हीं, इन्हीं भी कह सकते हैं आदि पुरुष, आदि पुरुष, या इन्हीं कह सकते हैं, याद रखिएगा हम मूल पुरुष, मूल पुरुष। मेवाड़ के गुहिल वंश के संस्थापक आदि पुरुष, या हम इन्हें क्या कह सकते हैं, याद रखिएगा मूल पुरुष कह सकते हैं। इनके बारे में देखें तो याद रखिएगा इनकी माता का नाम, इनकी माता का नाम था पुष्पावती। माता का नाम क्या था? पुष्पावती। और इनके पिता का जो नाम था वो नाम क्या था, याद रखिएगा शिलादित्य। ये शिलादित्य गुजरात के वल्लभी नगर के शासक थे और इनका जो लालन पालन किया गया था, इनका लालन पालन वीर नगर की कमलावती नामक ब्राह्मणी ने किया। वीर नगर की कमलावती नामक ब्राह्मणी ने किया। वीर नगर की कमलावती नामक ब्राह्मणी ने किया, ब्राह्मणी ने किया। तो इनका जो लालन पालन है वो लालन पालन किसके द्वारा किया गया? वीर नगर की कमलावती नामक ब्राह्मणी के द्वारा, याद रखिएगा इनका क्या किया गया, लालन पालन किया गया। अब बात करें इन्होंने सन पाँच सौ सड़सठ ईस्वी में, याद रखिएगा वेरी इंपॉर्टेंट, सन पाँच सौ सड़सठ ईस्वी में मेवाड़ में गुहिल वंश की स्थापना की। मेवाड़ में गुहिल वंश की स्थापना की।
स्थापना की। तो मेवाड़ में जो गुहिल वंश की स्थापना की गई थी वो किसके द्वारा? राजा गुहिल के द्वारा, याद रखिएगा, की गई थी। राजा गुहिल कहते हैं कि बचपन में गुफा में रहने के कारण इनको याद रखिएगा गुहिलोत कहा गया, इन्हीं को याद रखिएगा गुहादित्य कहा गया। इन्हीं का जो नाम है वो नाम याद रखिएगा राजा गुहिल पड़ा है। इनकी माता का जो नाम था वो माता कौन थी? याद रखिएगा कमलावती, याद रखिएगा पुष्पावती। पुष्पावती याद रखिएगा आबू की परमार राजकुमारी थी, आबू की परमार राजकुमारी, परमार वंश की राजकुमारी, आबू की परमार वंश की कौन थी? याद रखिएगा राजकुमारी। और इनके जो पिता थे जिनका नाम क्या है? याद रखिएगा शिलादित्य। शिलादित्य कौन थे? याद रखिएगा वल्लभी नगर के शासक, वल्लभी नगर के शासक। कहाँ के शासक है? याद रखिएगा वल्लभी नगर के शासक। और इनका जो लालन पालन किया गया था वो वीर नगर गुजरात में कमलावती नामक ब्राह्मणी ने किया। और सन पाँच सौ सड़सठ ईस्वी में याद रखिएगा इन्होंने मेवाड़ में कौन से वंश की स्थापना की? गुहिल वंश की स्थापना की। तो ये मेवाड़ के प्रथम शासक हुए, इन्होंने ही मेवाड़ में गुहिल वंश की स्थापना की। जो व्यक्ति जिस वंश की स्थापना करता है उसको क्या कहा जाता है? संस्थापक, आदि पुरुष, या उसे क्या कहा जाता है? मूल पुरुष कहा जाता है। तो ये मेवाड़ के गुहिल वंश के कौन है? याद रखिएगा संस्थापक, इन्हें कहा जाता है आदि पुरुष, या इन्हें क्या कहा जाता है? याद रखिएगा मूल पुरुष कहा जाता है। बात करें हम राजा गुहिल के बाद में, राजा गुहिल के बाद में जो बड़ा नाम आता है वो नाम आता है याद रखिएगा है ना काल भोज का। किसका नाम आता है? याद रखिएगा काल भोज का। बहुत सारे राजा बने लेकिन जो काल भोज है याद रखिएगा नाम क्या है? काल भोज। काल भोज का दूसरा जो नाम है वो दूसरा नाम क्या है? बप्पा रावल। काल भोज या इन्हें क्या कहा जाता है? बप्पा रावल कहा जाता है। सन सात सौ चौंतीस ईस्वी से लेकर सन सात सौ तिरपन ईस्वी तक याद रखिएगा ये मेवाड़ के शासक रहे। इनका जो कार्यकाल है वो कार्यकाल कहाँ से कहाँ तक है? सन सात सौ चौंतीस ईस्वी से लेकर सन सात सौ तिरपन ईस्वी तक का इनका कार्यकाल है। सन सात सौ चौंतीस से लेकर याद रखिएगा सन सात सौ तिरपन तक इनका कार्यकाल है। मेवाड़ के इनके बारे में क्या कहा जाता है? याद रखिएगा मेवाड़ के जो प्रथम ताकतवर राजा थे वो कौन थे? काल भोज या बप्पा रावल थे। कहते हैं कि इनके जो पिता थे महेंद्र द्वितीय, ये महेंद्र द्वितीय के संतान थे, यानी महेंद्र द्वितीय के ये पुत्र थे। महेंद्र द्वितीय की भीलों की हत्या कर दी, इसलिए भील इनको भी मारना चाहते थे, इसलिए ये बचपन में हारित ऋषि की गायें चराते थे, ऐसा कहा जाता है। तो इनके बारे में लिखना चाहे तो याद रखिएगा, एक तो इनके बारे में ये कहा जाता है मेवाड़ के प्रथम ताकतवर राजा, मेवाड़ के प्रथम ताकतवर राजा, मेवाड़ के जो प्रथम ताकतवर राजा हुए हैं वो काल भोज या हम यूं कह सकते हैं बप्पा रावल। बचपन में ये हारित ऋषि की गायें चराते थे। बचपन में यह हारित ऋषि की गायें चराते थे, है ना। बचपन में हारित ऋषि की क्या चराते थे, याद रखिएगा, गायें चराते थे। और हारित ऋषि एक बार कहते हैं कि मेवाड़ पर जो है वो मेवाड़ पर जुनेद का आक्रमण हुआ, तब कहते हैं कि काल भोज ने प्रजा की रक्षा की और इसी से प्रसन्न होकर हारित ऋषि ने इनको बप्पा रावल की, याद रखिएगा, उपाधि दी थी। एक बार, एक बार मेवाड़ पर, एक बार मेवाड़ पर जुनेद का आक्रमण हुआ, आक्रमण हुआ, तब जनता की रक्षा काल भोज द्वारा दी, काल भोज द्वारा की गई, काल भोज द्वारा की गई। किसके द्वारा की गई? काल भोज के द्वारा की गई। इससे प्रसन्न होकर हारित ऋषि ने, हारित ऋषि ने इनको, इनको बप्पा रावल की उपाधि दी, उपाधि दी। तो इनको याद रखिएगा, जो उपाधि दी गई है उपाधि किसने दी थी? बप्पा रावल ने, याद रखिएगा, इनको ये उपाधि दी थी। ऐसा भी कहा जाता है कि इन्हें हारित ऋषि के आशीर्वाद से, हारित ऋषि के आशीर्वाद से मेवाड़ राज्य की प्राप्ति हुई, मेवाड़ राज्य की प्राप्ति हुई।
प्राप्ति हुई। तो इन्हें याद रखिएगा किसके आशीर्वाद से मेवाड़ राज्य की प्राप्ति हुई थी, वेरी इंपॉर्टेंट है, हारित ऋषि के आशीर्वाद से इनको मेवाड़ राज्य की प्राप्ति हुई थी। तो मेवाड़ में सर्वप्रथम सोने के सिक्के, याद रखिएगा, मेवाड़ में सर्वप्रथम सोने के सिक्के, मेवाड़ में सर्वप्रथम सोने के सिक्के काल भोज द्वारा चलाए गए। मेवाड़ में सर्वप्रथम जो सोने के सिक्के चलाए गए थे वो किसके द्वारा चलाए गए? काल भोज के द्वारा, याद रखेगा। मेवाड़ में सर्वप्रथम सोने के सिक्के चलाए गए। इसके अतिरिक्त बात करें तो इन्होंने याद रखिएगा काल भोज ने, किसने याद रखिएगा? काल भोज ने अपने राज्य की पहली राजधानी नागदा को बनाया। काल भोज ने नागदा को अपनी राजधानी बनाया। मेवाड़ की जो पहली राजधानी थी वो पहली राजधानी कौन सी थी? याद रखिएगा नागदा। और राजधानी बनाने वाले जो थे वो थे कौन? याद रखिएगा काल भोज। तो काल भोज ने याद रखिएगा सबसे पहले अपने राज्य की जो राजधानी बनाया था वो राजधानी किसको बनाया था? नागदा को बनाया था। दूसरी इनके काल में सबसे महत्वपूर्ण घटना, दूसरी जो महत्वपूर्ण घटना यह है कि इन्होंने सन सात सौ चौंतीस ईस्वी में, सन सात सौ चौंतीस ईस्वी में मान मौर्य से, मान मौर्य से चित्तौड़गढ़ दुर्ग छीन लिया। मान मौर्य सन सात सौ चौंतीस ईस्वी में मान मौर्य से चित्तौड़गढ़ दुर्ग काल भोज ने छीन लिया। काल भोज ने छीन लिया। किसने छीन लिया था? याद रखिएगा काल भोज ने छीन लिया। कब छीन लिया था? सन सात सौ चौंतीस ईस्वी में। तो सन सात सौ चौंतीस ईस्वी में मान मौर्य से याद रखिएगा कौन सा दुर्ग छीन लिया? चित्तौड़गढ़ दुर्ग छीन लिया। और छीना किसने था? याद रखिएगा काल भोज या बप्पा रावल ने। लेकिन इनकी जो राजधानी थी वो इनकी राजधानी याद रखिएगा नागदा ही बनी रही। इसके अलावा इन्होंने एक मंदिर का निर्माण करवाया, एकलिंगनाथ जी के मंदिर का निर्माण। एकलिंगनाथ जी के, एकलिंगनाथ जी के मंदिर का निर्माण।
मंदिर का निर्माण कौन से गांव में करवाया? कैलाशपुरी गांव में, है ना। कौन से गांव में करवाया गया? कैलाशपुरी गांव। और कैलाशपुरी गांव जो है वो कैलाशपुरी गांव कहां पर है? याद रखिएगा उदयपुर में। किसने बनवाया? काल भोज द्वारा निर्मित, काल भोज द्वारा निर्मित। ये जो मंदिर है ये मंदिर किसके द्वारा निर्मित है? काल भोज के द्वारा निर्मित है। और काल भोज की जो छतरी बनी हुई है, है ना, काल भोज की छतरी वो बनी हुई है नागदा में। और नागदा जो है वो नागदा कहाँ पर है? उदयपुर में। ये प्रमुख योगदान है, याद रखिएगा, काल भोज या बप्पा रावल का। या बप्पा रावल का जो प्रमुख योगदान है वो प्रमुख योगदान क्या है? एक तो सन 734 ईस्वी से लेकर सन 753 ईस्वी तक ये मेवाड़ के शासक रहे। याद रखिएगा दोस्तों, मेवाड़ के जो प्रथम ताकतवर राजा हुए हैं, मेवाड़ के प्रथम जो सबसे शक्तिशाली शासक हुए हैं वो काल भोज या याद रखिएगा बप्पा रावल हुए हैं। इनके पिता थे महेंद्र द्वितीय। महेंद्र द्वितीय की भीलों ने हत्या कर दी, इसलिए बचपन में याद रखिएगा ये हारित ऋषि की गायें चराते थे। एक बार मेवाड़ पर जब जुनैद का आक्रमण हुआ था तब कहते हैं कि, अ, प्रजा की जो रक्षा की थी वो काल भोज या बप्पा रावल ने की, इसीलिए हारित ऋषि ने याद रखिएगा प्रसन्न होकर काल भोज को बप्पा रावल की उपाधि दी थी। तो इनको बप्पा रावल की उपाधि हारित ऋषि के द्वारा दी गई। और यह भी कहा गया, बहुत सारे ऐसे शिलालेखों में लिखा हुआ है कि इनको मेवाड़ राज्य की जो प्राप्ति हुई है वो मेवाड़ राज्य की प्राप्ति इनको हारित ऋषि के आशीर्वाद से हुई है। मेवाड़ में याद रखिएगा जो सर्वप्रथम सोने के सिक्के चलाए गए, याद रखिएगा मेवाड़ में जो सर्वप्रथम सोने के जो सिक्के चलाए गए वो किसके द्वारा चलाए गए? काल भोज के द्वारा चलाए गए थे। मेवाड़ में सबसे पहले सोने के सिक्के। और मेवाड़ की जो पहली राजधानी थी उस राजधानी का नाम क्या है? नागदा। किसने बनाई? काल भोज या बप्पा रावल ने बनाई। इन्होंने सन 734 ईस्वी में याद रखिएगा, कब? सन 734 ईस्वी में चित्तौड़गढ़ दुर्ग छीन लिया था काल, है ना, काल भोज ने। एकलिंगनाथ जी के मंदिर का जो निर्माण करवाया कैलाशपुरी गांव में वो इन्हीं के द्वारा करवाया गया। यही मेवाड़ के आपको पता हो तो कौन है? कुल देवता है। मेवाड़ के गुहिल वंश या सिसोदिया वंश के जो कुल देवता है वो याद रखिएगा यही है। इनकी छतरी जो है वो नागदा में। इनके बारे में यह भी कहा जाता है कि ये चार हाथ की धोती पहनते हैं, एक साथ में एक, एक से है ना, एक साथ में एक बकरा खाते हैं, चार हाथ की धोती पहनते हैं, 32 मन का अपने हाथ में खड़ग रखते हैं। ऐसी याद रखिएगा इनके बारे में किंवदंतियां भी है।
उसके बाद में एक राजा जिनका नाम है राजा अल्लट। मेवाड़ का एक राजा है जिनका नाम क्या है, याद रखिएगा, राजा अल्लट। देखिएगा राजा अल्लट के बारे में, राजा अल्लट के पास में एक तो मिलती है उपाधि, और उस उपाधि का नाम क्या है, याद रखिएगा, आलू रावल। आलू रावल, याद रखिएगा। मेवाड़ के किस शासक को आलू रावल की उपाधि प्राप्त है, तो राजा अल्लट को, याद रखिएगा ये उपाधि प्राप्त है राजा अल्लट को। दूसरा, इन्होंने अपने राज्य की जो नई राजधानी बनाया, वो नई राजधानी बनाया था, याद रखिएगा, आहाड़ को। इन्होंने अपने राज्य की जो नई राजधानी बनाया, वो नई राजधानी किसको बनाया, आहाड़ को। और आहाड़ जो है वो आहाड़ कहां पर है, उदयपुर में। आहाड़ कहां पर है, याद रखिएगा, उदयपुर में। उदयपुर आहाड़ को इन्होंने अपने राज्य की नई राजधानी बनाया था। और एक योगदान इनका यह है कि मेवाड़ में, मेवाड़ में सर्वप्रथम, मेवाड़ में सर्वप्रथम नौकरशाही व्यवस्था का गठन, मेवाड़ में सर्वप्रथम नौकरशाही व्यवस्था का गठन, मेवाड़ में सर्वप्रथम नौकरशाही व्यवस्था का जो गठन किया गया वो राजा अल्लट के द्वारा किया गया था। राजा अल्लट ने हूण राजकुमारी हरिया देवी से विवाह किया और कहते हैं कि ये राजस्थान का पहला अंतर्राष्ट्रीय विवाह था। तो इन्होंने जो विवाह किया था वो विवाह किससे किया था, हूण राजकुमारी हरिया देवी से, याद रखिएगा, विवाह किया। तो इन्होंने हूण राजकुमारी, हूण राजकुमारी हरिया देवी से, हरिया देवी से विवाह किया। हूण राजकुमारी, याद रखिएगा, हरिया देवी से इन्होंने क्या किया था, विवाह किया। यह राजस्थान का, यह राजस्थान का प्रथम अंतर्राष्ट्रीय विवाह था। तो राजस्थान का याद रखिएगा ये प्रथम अंतर्राष्ट्रीय विवाह।
राजा अल्लट के बारे में प्रमुख योगदान है। एक तो इनके पास में जो उपाधि है दोस्तों वेरी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। उपाधि कौन सी है? आलू रावल की, याद रखिएगा इनके पास में उपाधि है। कौन सी उपाधि? आलू रावल की। इन्होंने अपने राज्य की जो नई राजधानी बनाया, वो नई राजधानी किसको बनाया था? आहड़ को। और आहड़ जो है वो आहड़ कहाँ पर है? याद रखिएगा उदयपुर में। आहड़ है वो आहड़ कहाँ पर है? याद रखिएगा उदयपुर में। इसको इन्होंने अपने राज्य की नई राजधानी बनाया। दूसरा, मेवाड़ में याद रखिएगा सर्वप्रथम, है ना, मेवाड़ में जो सर्वप्रथम नौकरशाही व्यवस्था का गठन किया गया था वो इन्हीं के द्वारा किया गया। उन्होंने हूण राजकुमारी याद रखिएगा हरिया देवी से विवाह किया था। हूण राजकुमारी याद रखिएगा, नाम क्या? हरिया देवी। ये नोट कीजिएगा आप किसके बारे में? राजा अल्लट के बारे में। राजा अल्लट के बारे में पूछे तो ये याद रखना आपको। इसके बाद में हम बात करें तो मेवाड़ का एक शासक बनता है जिसका नाम है, याद रखिएगा, शक्ति सिंह। मेवाड़ का जो शासक बनता है वो शासक कौन बनता है? याद रखिएगा शक्ति सिंह। मेवाड़ के शासक जिनका नाम क्या है? याद रखिएगा शक्ति सिंह। शक्ति सिंह का जो कार्यकाल मिलता है वो सन 977 से नौ सौ तिरानवे तक, 977 से लेकर सन नौ सौ तिरानवे तक याद रखिएगा इनका कार्यकाल मिलता है। देखिएगा शक्ति सिंह के काल की महत्वपूर्ण घटनाएं क्या है। शक्ति सिंह के काल में जो मेवाड राज्य था ये इस प्रकार का याद रखिएगा, ये मेवाड राज्य था। कौन सा राज्य याद रखिएगा? मेवाड राज्य। किसके शासनकाल में? शक्ति सिंह के शासनकाल में। शक्ति सिंह के शासनकाल की प्रमुख घटनाएं, ये यहाँ पर है मालवा यानी मध्य प्रदेश। मालवा का राजा था जिसका नाम था राजा मुंज। परमार शासक था, परमार शासक राजा मुंज। कौन से वंश का? परमार शासक, परमार वंश का। इन्होंने याद रखिएगा मेवाड़ पर आक्रमण किया। किस पर आक्रमण किया? मेवाड़ पर। और मेवाड़ पर भी आक्रमण कौन से दुर्ग पर किया था? चित्तौड़गढ़ दुर्ग पर। और चित्तौड़गढ़ दुर्ग और इसके आसपास का जो क्षेत्र था वो राजा मुंज ने, याद रखिएगा, शक्ति सिंह से छीन लिया था। और राजा मुंज के जो वंशज थे जिनका नाम था, याद रखिएगा, भोज परमार। क्या नाम था? भोज परमार। और भोज परमार ने चित्तौड़गढ़ दुर्ग में त्रिभुवन नारायण मंदिर, कौन सा मंदिर? त्रिभुवन नारायण मंदिर, या इसी मंदिर को कहा जाता है, याद रखिएगा, भोज मंदिर। इस मंदिर का याद रखिएगा निर्माण करवाया। ये मंदिर जो बनवाया गया वो चित्तौड़गढ़ दुर्ग में बनवाया गया। तो ये जो प्रमुख घटना है वो किसके शासनकाल की है? शक्ति सिंह के शासनकाल की, याद रखिएगा, प्रमुख घटना है। तो इनके बारे में ये लिख सकते हैं, पहला, मालवा के परमार शासक, मालवा के परमार शासक राजा मुंज ने, राजा मुंज ने शक्ति सिंह से, शक्ति सिंह से चित्तौड़गढ़ दुर्ग छीन लिया। कौन सा दुर्ग छीन लिया? याद रखिएगा, चित्तौड़गढ़ दुर्ग छीन लिया। एक तो ये घटना है किसके काल की, याद रखिएगा, शक्ति सिंह के काल की। दूसरा, राजा मुंज के वंशज, याद रखिएगा, भोज परमार ने, किसने याद रखिएगा, भोज परमार ने चित्तौड़ दुर्ग में या चित्तौड़गढ़ दुर्ग में, है ना, ये लिख सकते हैं त्रिभुवन नारायण मंदिर, या, या हम ये कह सकते हैं, याद रखिएगा, भोज मंदिर का निर्माण करवाया, निर्माण करवाया। ये याद रखिएगा महत्वपूर्ण घटना है। तो ये जो महत्वपूर्ण घटना है वो महत्वपूर्ण घटना किसके काल की है? शक्ति सिंह के शासनकाल की महत्वपूर्ण घटना है। इनके बाद में याद रखिएगा मेवाड़ के शासकों के बारे में पढ़े तो एक शासक बनता है जिसका नाम है, याद रखिएगा, सेम सिंह। मेवाड़ का शासक याद रखिएगा सेम सिंह। इनके काल में याद रखिएगा रावल शाखा का प्रारंभ हुआ। कौन सी शाखा याद रखिएगा? रावल शाखा। तो रावल शाखा का जो प्रारंभ हुआ था इनके काल में याद रखिएगा रावल शाखा का प्रारंभ, रावल शाखा का प्रारंभ। किसका प्रारंभ? रावल शाखा का प्रारंभ सेम सिंह के काल में हुआ। और सेम सिंह के दो बेटे, एक का नाम है याद रखिएगा सामंत सिंह। क्या नाम है? सामंत सिंह। और दूसरा एक बेटा है जिसका नाम है याद रखिएगा कुमार सिंह। सामंत सिंह और याद रखिएगा कुमार सिंह। सामंत सिंह के बारे में यह कहा जाता है इन्होंने, इन्होंने वागड़ राज्य की स्थापना की, स्थापना की। तो याद रखिएगा वागड़ राज्य की जो स्थापना करने वाला जो है वो कौन है? सामंत सिंह है। सामंत सिंह ने याद रखिएगा वागड़ राज्य की स्थापना की थी। और ये कुमार सिंह जो है वो याद रखिएगा कुमार सिंह जो है वो हम यूं कह सकते हैं जालोर के जो शासक थे, है ना, जालोर के शासक जिनका नाम है कीर्तिपाल चौहान या कित्तू चौहान कहा जाता है ना, कीर्तिपाल चौहान, कीर्तिपाल चौहान को हराकर, हराकर चित्तौड़गढ़ दुर्ग पर अधिकार किया। चित्तौड़गढ़ दुर्ग पर क्या किया याद रखिएगा, अधिकार किया, अधिकार किया। तो ये मेवाड़ के याद रखिएगा जो प्रारंभिक शासक थे उन प्रारंभिक शासकों के बारे में हमने इस क्लास में पढ़ा है। तो दोस्तों अब जो नेक्स्ट क्लास होगी वहां से हम पढ़ेंगे, अ, मेवाड़ के शासक रावल जैतर सिंह, रावल याद रखिएगा रतन सिंह, और उनके बाद में विधिवत रूप से मेवाड़ के शासकों के बारे में पढ़ना आरंभ करेंगे। तो इस, इस क्लास में दोस्तों हम आज यहीं तक पढ़ेंगे, बाकी का हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।